नमस्कार दोस्तों मैं किस्सा बाजवला लेकर आया हूँ विश्व विख्यात लेखकों की कहानियों का गुच्छा दोस्तों अगर हमारी कहानी आपको पसंद आये तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें तो आये बिना देर की शुरू करते हैं मार्ज की कहानी कहानी का सिर्षक है रानी सारंधा अंधेरी रात के सनाटे में धसान नदी, चटानों से टकराती हुए ऐसी सुहावनी मालूम होती थी जैसे घुमुर घुमुर करती हुई चकिया नदी के दाहिने तट पर एक टीला है, उस पर एक पुराना दुर्ग बना हुआ है जिसको जंगली वरिक्षों ने घेर रखा है टीले के फूल की और एक छोटा सा गाउं है यह गढ़ी और गाउं दोनों एक बुंदेला सरकार के कृतिक चिन है शताब्दिया वेतीत हो गई, बुंदेल खंड में कितने ही राजियों का उदे और अस्थ हुआ मुसल्मान आये और बुंदेला राजा उठे और गिरे कोई गाउं कोई इलाका एसा न था जो इन दुर अवस्थाओं से पढ़ित न हो मगर इस दुर्ग पर किसी शत्रू की विजय पताका न लहराई और इस गाउं में किसी विद्रोह का भी परदारपन न हुआ यह उसका सोभाग्य था अनिरूध सी वीर राजपूत था वह जमाने ही ऐसा था जब मनुष्य मात्र को अपने बाहूबल और प्राकरम का ही भरोसा था एक और मुसलमान से नाए पैर जमाए खड़ी रहती थी दूसरी और बलवान राज़ा अपने निर्वल भाईयों का गला गोटने पर ततपर रहते थे अनिरूद सी के पास सवारों और प्यादों का एक छोटा सा मगर सजीव दल था इससे वह अपने कुल और मर्यादा की रक्षा किया करता था उसे कभी चैन से बैठना नसीब न होता था तीन वर्ष पहले उसका विवाह सीतला देवी से हुआ था मगर अनिरूद विहार के दिन और विलास की राते पहाडों में काटता था और सीतला उसकी जान की खैर मनाने में वह कितनी बार पती से अनुरूद कर चुकी थी कितनी बार उसके पैरों गिर कर रोई थी कि तुम मेरी आँखों से दूर न हो मुझे हरिद्वार ले चलो मुझे तुम्हारे साथ बनवास अच्छा है यह व्योग अब नहीं सहा जाता उसने प्यार से कहा जीत से कहा विने की मगर अनिरूद बुंदेला था शितला अपने किसी हथियार से उसे प्रास्ट न कर सकी अंधेरी रात थी सारी दुनिया सुती थी तारे अकाश में जाकते थे शितला देभी पलंग पर पड़ी करवटे बदल रही थी और उसकी ननत सारंधा फर्ष पर बैठी मधूर स्वर से गाती थी बिन रगुवीर कटत नहीं रैन शितला ने कहा जी न जलाओ क्या तुम्हें भी नींद नहीं आती सारंधा तुम्हें लोरी सुना रही हो शितला मेरी आखों से तो नींद लोप हो गई सारंधा किसी को ढूंडने गई होगी इतने में द्वार खुला एक गठे बदन के रुपवान पुरुष ने भीतर प्रवेश किया वह अनिरुध था उसके कपड़े भीगे हुए थे और बदन पर कोई हत्यार न था शितला चरपाई से उतर कर जमीन पर बैठ गई सरंधा ने पूछा भया ये कपड़े भीगे क्यों है अनिरुध नदी तैर कर आया हूँ सरंधा हत्यार क्या हुए अनिरुध छिन गए सरंधा और साथ के साथ ही अनिरुध सबने वीरगती पाई शितला ने दभी जबान से कहा इश्वर नहीं कुशल किया मगर सरंधा के तीवरों पर बल पड़ गए और मुख मंडल गर्ब से सतेज हो गया बोली भया तुमने कुल की मर्यादा खो दी एसा कभी न हुआ था सरंधा भाई पर जान देती थी उसके मुझ सियद ही कार सुनकर अनिरुध लज्जा और खेट से विकल हो गया वह विरागनी जिसे छण भर के लिए नुरागने दबा लिया था फिर जोलन्त हो गई वह उल्टे पाउं लोटा और यह कहकर बाहर चला गया कि सरंधा तुमने मुझे सदैव के लिए सचेत कर दिया यह बात मुझे कभी न भूलेगी अंधेरी रात थी अकाश मंडल में तारों का प्रकाश बहुत धुंदला था अनिरुद किले से बाहर निकला पल भर में नदी के उस पार जा पहुँचा और फिर अंधकार में लुप्थ हो गया शीतला उसके पीछे पीछे किले की दिवारों तक आई मगर जब अनिरुद छलांग मार कर बाहर कूद पड़ा तो अब विरहनी चटान पर बैट कर रोनी लगी इतने में सरंधा भी वहां आ पहुँची शीतला ने नागिन की तरह बलखा कर कहा मर्याद्या इतनी प्यारी है सरंधा हाँ शीतला अपना पती होता तो हिर्दे में छिपा लेती सरंधा ना छाती में छुरा चुभा देती शीतला ने एट कर कहा चोली में छिपाती फिरोगी मेरी बात गिरह में बांध लो सरंधा जेस दिन ऐसा होगा मैं भी अपना बचन पूरा कर दिखाऊंगे इस घटना के तीन महिने पीछे अनिरुद महरोनी को जीत कर लोटा और साल भर पीछे सरंधा का विवाह और्चा के राजा चंपत राय से हो गया मगर उस दिन की बाते दोनों महिलाओं के हिर्दे अस्थल में काटे की तरह खटकती रही राजा चंपत राय बड़े प्रितभाशाली पुरुष थे सारी मुंदेला जाती उनके नाम पर जान देती थी और उनके प्रभुत्त को मानती थी गद्धी पर बेढ़ते ही उन्होंने मुगल बात्शाहों को कर देना बंद कर दिया और वे अपने बाहुबल से राजय विस्तार करने लगे मुसल्मानों की सिनाय बार बार उन पर हमले करती और हार कर लोट जाती यही समय था कि जब अनिरुध ने सरंधा का चंपत राय से विवाह कर दिया सरंधा ने मुह मांगी मुराद पाई उसकिया भिलाशा की मेरा पती बुंदेला जाती का कुल तिलक हो पूरी हुई यत्पी राजा के रनिवास में पाँच रानिया थी मगर उन्हें शिगरी मालूम हो गया कि वह देवी जो हिर्दय में मेरी पूजा करती है सरंधा है प्रंतु कुछ घटना ऐसी हुई कि चंपत राय को मुगल बाश्चाह का आश्रित होना पड़ा वे अपना राज अपने भाई पहाड सिंग को सौप कर देहली चले गए यह साज यहां के शासन काल कंतिम भाग था शहजादा दारा शिको राजकिये कारियों को संभालते थे युराज की आखों में शील था और चित में उदारता उन्हेंने चंपत राय की विर्ता की कथाएं सुनी थी इसलिए उनका बहुत आदर समान किया करते थे और कालपिक की बहमूल जागीर उनको भेंट की जिसकी आमदनी नौ लाख थी यह पहला उसर था कि चंपत राय को आये दिन के लड़ाई जगड़े से निवरित्ती मिली और उसके साथ ही भोग विलास का प्राबल लिह हुआ रात दिन आमोत प्रमोत की चर्चा रहने लगी राजा विलास में डूबे रानिया जड़ाव गहनों पर रीजी मगर सरांधा इंदों बहुत उदास हर संकुचित रहती वो इन रहस्यों से दूर रहती यह निरित्त और गान की सभाएं उसे सुनी परतीत होती एक दिन चंपत राय ने सरंधा से कहा सारन तुम उदास क्यों रहती हो तुम्हें कभी हस्ते नहीं देखता क्या मुझसे नाराज हो सरंधा की आखों में जल भर आया बोली स्वामी जी आप क्यों है सविचार करते है जहां आप प्रसन है वहां मैं भी खुश हूँ मैं जब सिहां आया हूँ तुम्हारे मुख कमल पर कभी मनुहारनी मुस्कराहट नहीं देखी तुमने कभी अपने हाथों से मुझे बीडा नहीं खिलाया कभी मेरी पाग नहीं सवारी कभी मेरे सरीर पर सस्त्र न सजाए कहीं प्रियमलता मुर्जाने तो नहीं लगी सरंधा, प्राणनात, आप मुझे से ऐसी बाते पूछते हैं जिसका उत्तर मेरे पास नहीं है इथार्थ में इन दिनों मेरा चित उदास रहता है मैं बहुत चाहती हूँ कि खुश रहूं मगर बहुत सहिर्दे पर धरा रहता है चंपतराय स्वयम आनंद में मगने थे इसलिए उनके विचार में सरंधा को असंतुष्ट रहने का कोई उचित कारण नहीं हो सकता था विभुवें सिकोड कर बोले मुझे तुम्हारे उदास रहने का कोई विशेस कारण नहीं मालूम होता और्चे में कौन सा सुक था जो यहां नहीं है सरंधा का चेहरा लाल हो गया बोली मैं कुछ कहूं आप नाराज तो नहोंगे चंपतराय नहीं शौक से कहो सरंधा और्चे में मैं एक राजा की रानी थी यहां मैं एक जागिदार की चेरी हूँ और्चे में वह थी जो अवद में कोशल्या थी यहां मैं बाजसा के एक सेवक की इस्त्री हूँ जित बाजसा के सामने आज आज आप आदर से सिर जुकाते हैं वो कल आपके नाम से कांपता था रानी से चिरी होकर भी प्रसंचित होना मेरे वस में नहीं है आपने यह पद और यह विलास की समगरियां बड़े महंगे दामों मोल ली है चंपत राय के नेत्रों पर से एक परदा सा हट गया वे अब तक सरंधा की आत्मिक उस्ता को ना जानते थे जैसे बे मा बाप का बालक मा की चर्चा सुनकर रोने लगता है उसी तरह वर्षी की याद से चंपत राय की आखे सजल हो गई उन्होंने आदर यूग तनुराग के साथ सरंधा को हिरदे से लगा लिया आज से उन्हें फिर उसी उजड़ी बस्ती की फिक्र हुई जहां से धन और किर्ती के विलाशाएं खीच लाई थी मा अपने खोई हुए बालक को पाकर निहाल हो जाती है चंपत राय के आने से बुंदेल खंड निहाल हो गया और छे के भाग जागे नोबते बजने लगी और फिर सरंधा के कमल नेत्रों में जातिय भिमान का आभास दिखलाई देने लगा यहां रहते रहते महीनों बीट गए इस बीच में शाह जहां बिमार पड़ा पहले सरिशा की अगनी दहक रही थी यह खबर सुनते ही ज्वाला प्रचंड हुई संग्राम की तयारिया होने लगी मुराद और मुही उद्दिन उमंगों से भरे हुए कदम बढ़ाते चले आ रहे थे यहां तक की धौलपूर के निकट चंबल के तट पर आ पहुँचे प्रंतु यहां उन्होंने बाशाही सेना को अपने शुभा गमन के निमित तयार पाया शहजादे अब बड़ी चिंता में पड़े सामने अगम में नदी लहरे मार रही थी किसी योगी के त्याग के सद्रिश विवश होकर चंपत राय के पास संदेश भेजा कि खुदा के लिए आकर हमारी डूपती हुई नाव को पार लगाईए राजा ने भवन में जाकर सरंधा से पूछा इसका क्या उत्तर दू सरंधा आपको मदद करनी होगी चंपत राय उनकी मदद करना दाराशिकों से वैर लेना है सरंधा यह सत्य है प्रन्तु हाथ फैलाने की मरियादा भी तो निभानी चाहिए चंपत राय प्रिये तुमने सोच कर जवाब नहीं दिया सरंधा प्राणनात मैं चीतरा जानती हूँ कि यह मार कठीन है और अब हमें अपने रधाओं का रक्त पानी के समान बहाना पड़ेगा प्रन्तु हम अपना रध बहाएंगे और चंपल की लहरों को लाल कर देंगे विश्वास रखिये कि जब तक नदी की धारा बहती रहेगी वो हमारे वीरों की कृतिगान करती रहेगी जब तक बुंदेलों का एक भी नाम लेवा रहेगा यरत बिंदू उसके माथे पर केसर का तिलक बन कर चमकेंगे वाई मुंडल में मेग राज की सिनाएं उमड रही थी उर्चे के किले से बुंदेलों की एक काली घटा उठी और वेक के साथ चंबल की तरफ चली परतेक सिपाही वीर रस से जूम रहा था सरंधा ने दोनों राज कमारों को गले से लगा लिया और राजा को पान का बिड़ा दे कर कहा बुंदेलों की लाज अब तुम्हारे हाथ है आज उसका एक एक अंग मुश्कुरा रहा है और हिर्दे हुलसित है बुंदेलों की हैसे न देखकर शहजादे फूले न समाए राजा महा की अंगूल अंगूल भूमी से परिचित थे उन्होंने बुंदेलों को तो एक आड में छिपा दिया और वे शहजादों की फोज को सजा कर नदी के किनारे किनारे पश्चिम की और चले दराशिको को भ्रम हुआ की शत्रु किस यन घाटे से नदी उतरना चाहता है उन्होंने घाट पर से मोर्चे हटा लिए घाट में बैठे हुए बुंदेले उसी ताक में थे बाहर निकल पड़े और उन्होंने तुरंथ ही नदी में घोडे डाल दिये चंपत राय ने शहजादा दाराशिको को भुलावा देकर अपनी फौज घुमा दी और वह बुंदेलों के पीछे चलता हुआ उसे पार उतार लाया इस कठीन चाल में साथ घंटों का विलंभ हुआ प्रंतु जाकर देखा तो साथ सौ बुंदेलों की लाशे तड़प रही थी राजा को देखते ही बुंदेलों की हिम्मत बन गए शहजादों की सेना नभी अलाह अकवर की धोनी के साथ धावा किया बाद शाही सेना में हलचल पड़ गए उनकी पंक्तियां छिन भीन हो गए हाथो हाथ लड़ाई होने लगी यहां तकी शाम हो गए रंडभो में रुधिर से लाल हो गए और आकाश में अंधेरा हो गया घमा सान की मार हो रही थी बाद शाही सेना शहजादों को दबाए आती थी अकस्मात पश्चिम से फिर बिंदोलों की एक लहर उठी और इस वेख से बाद साही सेना की पूष्ट पर टकराई कि उसके कदम उखड गए जीता वह मैदान हाथ से निकल गया लोगों को कौतुहल था कि यह दैवी सहायता कहां से आई सरल सभाओ के लोगों की धारना यह थी कि फता के फरिष्टे हैं शहजादों की मदद के लिए आये हैं प्रंतु जब राजा चंपत रायक निकट गए तो सरंधा ने गोड़े से उतर कर उनके पैरों पर सिर जुका दिया राजा को असीम आनंद हुआ यह सारंधा थी समर्भुमी का द्रिस इस समय अत्यंत दुख में था थोड़ी देर पहले जहां सजे हुए वीरों के दल थे वहाँ बेजान लाशें तड़ परही थी मनुष्ट ने अपने स्वार्थ के लिए नादी काल सही भाईयों की हत्या की है अब विजयी सेना लूट पर तूट पड़ी पहले मर्द मर्दों से लड़ते थे वह वीर्ता और प्राकरम का चित्र था यह निष्टा और दुर्बलता की गलानी प्रत तस्वीर थी उस समय मनुष्य पशू बना हुआ था अब वह पशू से भी बढ़ गया है इस नोच खसोट में लोगों को बास्साही सेना के सेनापती वली बहादूर खां की लास दिखाई दी उसके निकट उसका घोड़ा खड़ा हुआ अपनी दुम से मकिया उड़ा रहा था राजा को घोड़ों का शोग था देखते ही वह उस पर मोहित हो गया यही राकी जाती का अती सुन्दर भोड़ा था एक-एक अंग सांचे में ढ़ला हुआ सी किसी छाती, चीते किसी कमर उसका यह प्रेम और सौामी भक्ती देखकर लोगों को बड़ा कुतुहल हुआ राजा ने हुक्म दिया, खबरदार इस प्रेमी पर कोई हथियार न चलाए इससे जीता पकड़ लो और यह मेरे अस्तबल की शोभा बढ़ाएगा जो इसे मेरे पास ले आएगा उसे धन से निहाल कर दूँगा योधा गंड चारो और से लपके प्रन्तु किसी को सहास न होता था कि उसके निकट जा सके कोई चुमकार रहा था कोई फंदे फसाने की फिक्र में था पर कोई उपाय सफल न होता था वहां सी पाहियों का मेला से लगा हुआ था तब सरांधा अपने खेमे से निकली और निर्भय होकर घोड़े के पास चली गई वो उसकी आखों में प्रेम का प्रकाश्च का चल नहीं घोड़े ने सिर जुका दिया रानी ने उसकी गरदन पर हाथ रखा और वहां उसकी पीट से हलाने लगी घोड़े ने उसके अंचल में मुह चिपा लिया रानी उसकी रास पकड़कर खेमे की और चली घोड़ा इस तरह चुप चाप उसके पीछे चला मानो सदेव उसका सेवक है वह बहुत अच्छा होता कि घोड़े ने सरंधा से भी निश्ठूरता की होती यह सुन्दर घोड़ा आगे चल कर इस राज परिवार के निमित स्वर्ण जितिक मिल्क साबित हुआ संसार एक अरण छित्र है इस मैदान में उसी सिनापती को विज़े लाव होता है जो आउसर को पहचानता है वो आउसर पर इतने उसास आगे बढ़ता है उतने ही उसास से आपती के समय पीछे हट जाता है वरवीर पुरुष राष्ट का निर्माता होता है और इतिहास उसके नाम पर यस के फूलों की वर्षा करता है पर इस मैदान में कभी-कभी ऐसे सिपाही भी जाते हैं जो आसर पर कदम बढ़ाना जानते हैं लेकिन संकट में पीछे हटाना नहीं जानते ये रणवीर पुरुष विजय को निती भेट कर देते हैं वे अपनी सेना का नाम मिटा देंगे किन्तु जहां एक बार पहुँच गये हैं वहां से कदम पीछे ना हटाएंगे उनमें कोई विरलाही संसार शेतर में विजय प्राप्त करता है किन्तु प्राया उसकी हार विजय से वेधिक गौरातमक होती है अगर अनुभव सिल सेनापती रास्टों की निव डालता है तो आन पर जान देने वाला मुह ना मोडने वाला सिपाही रास्ट के भावों को उच करता है अब उसके हिर्देब पर नैति गौरों को अंकित कर देता है उसे इस कारशेतर में चाहे सफलता न हो किन्तु जब किसी वाक्य या सभा में उसका नाम जवान पर आता है सुरता गन एक स्वर्च से उसके करिती गौरों को प्रतिधुनित कर देते हैं सरंधा आन पर जान देने वालों में थी शहजादा मुही उदिन चंबल के किनारे से आगरे की और चला तो सभाग उसके सीर पर मूर्चल हिलाता था जब आगरे पहुँचा तो विजय देवी ने उसके लिए राज सिंहासन सजा दिया और अंग्जेब गुनग्य था उसने बासाही अफसरों के अपराद को छमा कर दिये उनके राज पद लोटा दिये और राजा चंपत राय को उसके बहमूल क्रिक्तियों के उपलक्ष में बारह हजारी मनसब परदान किया वर्चा से बनारस और बनारस से जमना तक उसकी जागिर नियत की गई बुन्देला राजा फिर राज सिवक बना हुआ फिर सुख विलास में डूबा और रानी सरंधा फिर प्राधिंता के शोप में घुलने लगी वली बहादूर खां बड़ा वाक के चतर मनुश्य था उसकी मृद्धता ने शिक्र ही उसे बाश्या आलमगीर का विश्वास पात्र बना दिया उस पर राज सभा में समान के द्रिष्टी पढ़ने लगी खां सहाव के मन में अपने गोड़े के हाथ से निकल जाने का बड़ा शोप था एक दिन कुवर छटर साल उसी गोड़े पर सवार होकर सेर को गया वो खां सहाव के मल की तरफ जा निकला वली बहादूर इसे ही औसर की ताक में था उसने तुरंत अपने सेवकों को इशारा किया राज कुमार अकेले क्या करता पाउ पाउ घर आया और उसने सरंधा से सब समचार बयान किया रानी का चेहरा तम तम आ गया बोली मुझे इसका शोक नहीं कि घोड़ा हाथ से गया शोक इसका है कि तू उसे खोकर जीता क्यों लोटा क्या तरे शरीन में बुंदेलों का रक्त नहीं है घोड़ा ना मिलता न सही किन्तु तुझे दिखा देना चाहिए था कि एक बुंदेला बालक से उसका घोड़ा चीन लेना हसी नहीं है यह करकर उसने अपने 25 से धाओं को तयार होने की आगया दी सुयम अस्तरा धारन की और धाओं के साथ वली बहादुर खां की निवास अस्थान पर जा पहुँची खां सहब उसी घोड़े पर सवार होकर दरवार चले गए थे सरंधा दरवार की तरफ चली और एक छड़ में किसी वेगवती नदी के सदरिश बाजशाही दरवार के सामने जहां पहुँची यह कैफिया देखते ही दरवार में हलचल मच गई अधिकारी वर्ग इधर सुधर आकर जमा हो गए आलमगीर भी सहन में निकल लाए लोग अपने अपनी तलवारें समभालने लगे और चारो तरफ शोर मच गया कितने ही नित्रों ने इसी दरवार में अमर सिंग की तलवार की चमक देखी उन्हें वही घटना फिर याद आ गई सरंधान उस स्वर से कहा खा सहाब बड़ी लज्जा की बात है आपने वही विर्टा जो चम्बल के तट पर दिखानी चाहिए थी आज एक अबोध बालक के समुख दिखाई है क्या है उचित था कि आप उससे घोड़ा छीन लेते वली बहादुर खा की आँखों से अगनी जौला निकल रही थी वह कड़ी आवाज से बोले किसी गैर को क्या मजाल है कि मेरी चीज अपने काम में लाए रानी वह आफ की चीज नहीं मेरी है मैंने उसे रणभूमी में पाया है और उस पर मेरा अधिकार है क्या रणिती की इतनी मोटी बात भी आप नहीं जानते खां सहाब वो घोड़ा मैं नहीं दे सकता उसके बदले में सारा अस्तबल आफ की नजर है रानी मैं अपना घोड़ा लूँगी खां सहाब मैं उसके बराबर जहराद दे सकता हूँ प्रन्तु घोड़ा नहीं दे सकता रानी तो फिर इसका निश्य तलवार से होगा बुंदेला ए धावने तलवारे सोंत ली और निकट था की दरवार की भूमी रक्ट से पलावित हो जाए बाश्या आलमगीर ने बीच में आकर कहा रानी साहिबा आप सिपाहियों को रोके घोड़ा आपको मिल जाएगा प्रन्तु इसका मूल बहुत देना पड़ेगा रानी मैं उसके लिए अपना सर्वस्थ खोने को तयार हूँ बाश्या जागीर और मनसब भी रानी जागीर और मनसब कोई चीज नहीं बाश्या अपना राज्य भी रानी हाँ राज्य भी बाश्या एक घोड़े के लिए रानी नहीं उस पदार्थ के लिए जो संसार में सबसधिक मुल्यवान है बाश्या वह क्या है रानी अपनी आन इस भाती रानी ने अपने घोड़े के लिए अपनी विश्तित जागिर उचराज और राज समान सब हाथ से खोया और किवल इतना ही नहीं भुष्षी के लिए काटे बोए इस घड़ी से अंत दशा तक चंपत राय को शांती ना मिली राजा चंपत राय ने फिर और्चे के किले में पदारपन किया उन्हें मनसब और जगीर के हाथ से निकल जाने के अत्यंत शोक हुआ किन्तु उन्होंने अपने मुह से शिकायत के एक्षवत भी नहीं निकाला वे सरंधा के सभाव को भली भाती जानते थे शिकायत इस समय उसके आत्मगोरों पर कुठार का काम करती कुछ दिन यहां शांती पुरवग व्यतीत हुए लेकिन बाच्षा सरंधा की कठोर बात भूला न था वह छमा करना जानता ही न था यह हुई भाईयों की ओर से निशिंत हुआ उसने एक बड़ी सेना चमपत राय को अगर्व चूर्ण करने के लिए भेजी और 22 अनभवशील सरदार इस मुहीम पर न्यूक किये शुबकरन बुंदेला बाच्षा का सुवेदार था वह चमपत राय का बच्पन का मित्र था और सहपाथी था उसने चमपत राय को प्राष्ट करने का बिड़ा उठाया और कितने ही बुंदेला सरदार राजा से विमुक होकर बाच्षाही सुवेदार से आमिले एक गोहर संग्राम हुआ भाईयों की तलवाने रख्ट से लाल हुई यत्पी समर में राजा को विजय प्राप्त हुई लेकिन उसकी शक्ती सदा के लिए छण हो गई निकटवर्ती बुंदेला राजा जो चमपत राय के बाहु बल थे बाच्षाह के कृपा कांची बन बैठे साथियों में कुछ तो काम आये कुछ दगा कर गए यहां तक की निज सम्मंधियों ने भी आखे चुरा ली प्रंतु इन कठेनाईयों में भी चमपत राय ने हिमत नहीं हारी धीरस को न छोड़ा उन्होंने और्छा छोड़ दिया और वह तीन वर्ष तक बुंदेल खंड के सघन परवुता पर छिपते फिरते रहे बाशाही सिनाय शिकारी जनवरों की भाती सारे देश में मंडरा रही थी आये दीन राजा का किसी ने किसी से सामना हो जाता था सरंधा सदेव उनके साथ रहती और उनका सहस बढ़ाया करती बड़ी बड़ी आपतियों में जब धैर लुप्त हो जाता और आशा साथ छोड़ देती आत्मरच्छा का धर्म उसे संभाले रहता है तीन साल के बाद अंत में बाश्चा के सुविदारों ने आलमगीर को सुचना दी कि इस शेर का शिकार आपके सिवाय और किसी से नहीं होगा उत्तर आया कि सेना को हटा लो और घेरा उठा लो राजा ने समझा संकट से निवरित्ती हुई पर वबाद शिगरी भ्रमात्मक सिध हो गई तीन सब्ता से बाश्चाही सिना ने और चा को घेर रखा है जिस तरह कठोर वचन हिर्दे को छेद डालते हैं उसी तरह तोपों के गोलों ने दिवारों को छेद डाला केले में 20,000 आदमी खिरे हुए हैं लेकिन उनमें आधे से अधिक इस्तरिया और उनमें से कुछी कम बालक है मर्दों की संख्या दिनो दिन नियून होती जाती है आने जाने के मार्क चारो तरफ से बंद हैं हवा का भी गुजर नहीं रसत का समान बहुत कम रह गया है इस तरियां पुर्षों और बालकों को जिवित रखने के लिए आप उपवास करती है लोग बहुत हतास हो रहे हैं औरतें सुर नरायन की ओर से हाथ उठा उठा कर शत्रू को कोशती है बालक विंद्र मारे कुरूत के दिवार की आड से उन पर पत्थर फेटते हैं जो मुश्किल से दिवार को सपार जा पाते हैं राजा चंपत राज स्वयम जोर से पडित हैं उन्होंने कई दिन से चरपाई नहीं छोड़ी उन्हें देखकर लोगों का कुछ धाठस होता था लेकिन उनकी विमारी से सारे किले में नराशर चाया हुआ है राजा ने सरंधा से कहा आज सत्रू जरूर किले में घुसाएंगे सरंधा इस्वर न करे कि नाफों से वदीन देखना पड़े राजा मुझे बड़ी चिंता इन अनाथ इस्ट्रियों और बालकों की है गेहूं के साथ या घुन पेश जाएंगे सरंधा हम लोग यहां से निकल जाएं तो कैसा राजा इन अनाथों को छोड़ कर सरंधा हम न होंगे तो सत्रू इन पर कुछ दयाही करेंगे राजा नहीं यह लोग मुझसे न छोड़े जाएंगे मर्दों ने अपनी जान हमारी सिवा मेरपन कर दी है उनकी स्त्रियों और बच्चों को मैं कदापी नहीं छोड़ सकता सरंधा लेकिन यहां रहकर हम उनकी कुछ मदद भी तो नहीं कर सकते राजा उनके साथ प्रान तो दे सकते हैं मैं उनकी रक्षा में अपनी जान लड़ा दूँगा उनके लिए बाजसाही सेना की खुशामत करूँगा करावास की कठनाईया सहूँगा कि इस संकट मुने नहीं छोड़ सकता सरंधा ने लजित होकर सिर जुका लिया और सोचने लगी निसंदे प्रियसाथियों को आग की आच में छोड़कर अपनी जान बचाना घोर निशता है मैं ऐसी सरवाथांध क्यूं हो गई हूँ लेकिन एक विचार उत्पन हुआ बोली यदि आपको विश्वास हो जाए कि ने आदमियों के साथ कोई अन्याय न किया जाए तब तो आपको चलने में कोई बाधा न होगी राजा कोन विश्वास दिलाएगा सरंधा बाजसा के सेनापती का प्रतिग्या पत्र राजा हाँ तब मैं सानद चलूँगा सरंधा विचार सागर में डूबी बाजसा के सेनापती से क्यों कर यह प्रतिग्या कराओ कौन यह प्रस्ताव लेकर वहां जाएगा और निर्दई यसी प्रतिग्या करने ही क्यों लगे उन्हें तो अपनी विजय की पूरी आशा है मेरे यहां से निती कुशल वाक पट्टू चतुर कौन है छत्रसाल चाहें तो यह कर सकता है उनमें यह सब गुण मोजुग है इस तरह मन में निश्य करके राणी ने छत्रसाल को बुलाया यह उसके चारों पुत्रों में बुधिमान और सहसी था जब छत्रसाल ने आकर राणी को प्रणाम किया तो उनके कमल नेतर सजल हो गए और हिर्देश से द्रिगनी स्वास निकलाया छत्रसाल माता मेरे लिए क्या गया है राणी आज लड़ाई क्या धंग है छत्रसाल हमारे पच्चाज से उधा अब तक काम आ चुके हैं राणी बुन्देलों की लाज अविश्वर के हाथ है छत्रसाल हम आज रात को छापा मारेंगे राणी ने संशेप अपना प्रस्ताव छत्रसाल के सामने उपस्चित किया और कहा यह काम किसे सौपा जाए छत्रसाल मुझको तुम इसे पूरा कर दिखाओगे हाँ मुझे पुर्ण विश्वास है अच्छा जाओ परमात्मा तुम्हारा मनुरत पूरा करे छत्रसाल जब चला तो राणी ने उसे हिर्दे से लगा लिया और तब आकाश की और दोनों हाथ उठा कर कहा दयानी धी मैंने अपना तरुन और हुनहार पुत्र बंदेलों की आन के आगे भेंट कर दिया अब इस आन को निभाना तुम्हारा काम है मैंने बड़ी मुल्यवान वस्तु अर्पित की है इसे सुईकार करो दूसरे दिन प्राता काल सरंधा सनान करके थाल में पूजा की सामगरी लिये मंदिर को चली उसका चेहरा पिला पड़ गया था और आखो तले अंधेरा चा जाता था वो मंदिर के द्वार पर पहुँची थी कि उसके थाल में से बाहर से आकर एक तीर गिरा तीर की नोग पर एक कागज का पूर्जा लिप्टा हुआ था सरंधा ने थाल मंदिर के चबुत्रे पर रख दिया और पूर्जे खोल कर देखा तो आनंद से चेहरा खिल गया लेकिन आनंद छण भर का था हाए इस पूर्जे के लिए मैंने अपना प्रिय पुत्र हाथ से खो दिया कागज के टुकडे को इतने महंगे दामों पर किसने लिया होगा मंदिर से लोड का सरंधा राजा चंपत राय के पास कही और बोली प्राण नात आपने जवचन किया था उसे पूरा कीजिए राजा ने चौक कर पूछा तुमने अपना वादा पूरा कर दिया राणी ने वह पर तिग्यापत राजा को दे दिया चंपत राय ने उसे गोर से देखा फिर बोले अब मैं चलूँगा और इश्वर ने चाहा तो एक बार फिर शत्रूओं की खबर लूँगा लेकिन सारन सच बताओ इस पत्र के लिए क्या देना पड़ा है राणी ने कुंठित स्वर से कहा बहुत कुछ राजा सुनुतो राणी एक जवान पुत्र राजा को बांड सा लग गया पुछा कौन अंगद राय राणी नहीं राजा रतन सा राणी नहीं राजा च्छत्र साल राणी हाँ जैसे कोई पक्षी गोली खाकर परू को फरफडाता है और तब बेदम होकर गिर पड़ता है उसी भाती चमपत राय पलंक से उचले और फिर अचेत होकर गिर पड़े छत्र साल उनका परम प्रिय पुत्र था उनकी भविष्ट की सारी कामनाय उसी प्रवलंबी थी जब वो अचेत हुआ तब बोले सारं तुमने बुरा किया अंधेरी रात थी रानी सरंधा घोडे पर सवार चमपत राय को पालकी में बठाय किले के गुप्त मार से निकल जाती थी आज से बहुत काल पहले एक तीन ऐसी ही अंधेरी दुखमई रातरी थी तब सरंधा ने सितला देवी के कुछ कठोर वचन कहे थे सितला देवी ने उस समय जे भाईश्रानी की थी वा आज पूरी हुई क्या सरंधा ने उसका जो उत्तर दिया था वो भी पूरा होकर रहेगा मध्याहन था सुर नरायन सिर पर आकर अगनी की वर्षा कर रहे थे शरीर को जुलसाने वाली प्रचंड प्रखर वायू वन और परवत में आग लगाती फिरती थी यसा विजित होता था मानो अगनी देव की समझ से ना गरश्ती हुई चली आ रही है गगन मंडल इस भै से काप रहा था रानी स्रंधा घोड़े पर सवार चंपत राय के लिए पश्चिम की तरफ चली जाती थी ओर्चा दस कोस पीशे छूट चुका था और प्रतिछन या अनुमान इस्थिर होता जाता था कि अब हम भै के छितर से बाहर निकल आए राजा पालकी में अचेत पड़े हुए थे और कहार पसीने से सराबोर पालकी के पीछे पांच सवार घोड़ा बढ़ाय चले आते थे प्यास के मारे सबका बुरा हाल था तालू सुखा जाता था किसी रुष्ट की च्छा और कुए की तलाश में आखें चारो और दोड रही थी अचनक सरंधा ने पीछे की तिरफ फिर कर देखा तो उसे सवारों का एक दल आता हुआ दिखाई दिया उसका माथा ठिनका कि अब कुशल नहीं है यह लोग अबस्य हमारे सत्रू है फिर विचार हुआ कि शायद राजकमार अपने आदमियों के लिए हमारे सहायता को आ रहे हो नराशे में भी आशा साथ नहीं छोड़ती कई मिनद तक वह इसी आशा और भै के वस्था में रही यहां तक कि वह दल निकट आ गया और सिपाहियों के वस्थर साफ नजर आने लगे राणी ने एक ठंडी सास ली और उसका शरीर तिर्णुवत कापने लगा यह वाजशाही सेना के लोग थे सरंधा ने कहारों से कहा डोली रोक लो बुंदेला सिपाहियों ने भी तलवारी खीच ली राजा के वस्था बहुत सोचनिये थी किन्तु जैसे दवी हुई आग हवा लगते ही परिप्थ हो जाती है उसी प्रकाची संकट का ग्यान होती ही उनके जज़ों शरीर में विरात्मा चमक उठी वे पालकी का परदा उठाकर बाहर निकलाए धनुषवान हाथ मिले लिया किन्तु वह धनुष जो उनके हाथ में इंदर का वज्र बन जाता था इस से में जरा भी न जुका सीर में चक्कर आया पैर थराय और धर्ती पर गिर पड़े भावी अंगमंगल की सुचना मिल गई उस पंक रहित पक्षी के सद्रिश जो साप को अपनी तरफ आते देखकर उपर को उचकता और फिर गिर पड़ता राजा चंपत राय फिर समभल उठे और फिर गिर पड़े स्रंधान उन्हें समभल कर बैठाया और रोकर बोलनी की चेश्टा की प्रंतु मुह से केवल इतना निकला प्राण नात इसके आगे मुह से एक शद भी ना निकला आन पर मरने वाली स्रंधा इस समय सधान इस्तरियों की भाती शक्तिहीन हो गई लेकिन एक अंस्त तक या निर्बलता अस्तरी जाती की शुभा है चंपत राय बोले सारन देखो हमारा एक वीर जमीन पर गिरा शोक मेरी आखों के सामने शत्रू तुम्हारे कोमल शरीर में हाथ लगाएंगे और मैं जगह से हिल भी न सकूँगा हाए मृति तु कब आएगी यह कहते कहते उन्हें एक विचार आया तरवाव की तरफ हाथ वढ़ाया मगर हाथों में दम न था तब सरंधा से बोले प्रिय तुमने कितने ही अवस्वरों पर मेरी आन निभाई है इतना सुनते ही सरंधा के मुर्जाय और मुख पर लाली दोड़ गई आसु सूख गय इस आशा में कि मैं पती के कुछ काम आ सकूँ उसके हिर्दे में बल का संचार हुआ और राजा की वर विश्वास उपादक भाव से देख कर बोली इश्वर ने चाहा तुम मरते दम तक निभाऊंगी राणी ने समझा राजा मुझे प्रान देने का संकेत कर रहे है चंपत राए तुमने मेरी बात कभी नहीं टाली सरंधा मरते दम तक न टालोंगी राजा यह मेरी अंतिम आचना है इसे अस्विकार न करना सरंधा ने तलवार को निकाल कर अपने वक्ष हस्थल पर रख लिया और कहा यह आपकी आगया नहीं है मेरी हारदी कहविलाशा है कि मरू तो यह मस्दक आपके पद कमलों पर हो चंपत राए तुमने मेरा मतलब नहीं समझा क्या तुम मुझे इसले सत्रों के हाथों में छोड़ जाओगी कि मैं बेडियां पहने गए दिल्ली की गलियों में निंदा का पात्र बनू राणी ने जिग्यासा के द्रिष्टी से राजा को देखा वह उनका मतलब न समझी राजा मैं तुम से एक वरदान मांगता हूँ राणी सहर्ष मांगिए राजा ये मेरी अंतिम प्रात्ना है जो कुछ कहूंगा करोगी राणी सिर के बल करोगी राजा देखो तुमने वचन दिया हैं इनकार न करना राणी काप कर आपके कहनी की देर है राजा अपनी तलवार मेरी छाती में चुभो दो राणी की हिर्दे पर वजर पाजसा हो गया बोली जीवन आथ इसके आगे वह कुछ होर न बोल सकी आँखों में नराशे छा गया राजा मैं बेडिया पहनने के लिए जिमित नहीं रहना चाता राणी मुस्तिह कैसे होगा पांचवार अंतिम सिपाही धर्ती पर जा गिरा राजा ने जुनला कर कहा इसी जीवन परान निभाने का गर्व था बाशा के सिपाही राजा की तरफ लपके राजा ने नराशे पुन्ट भाव से राणी की और देखा राणी छन भर अनिश्चित रूप से खड़ी रही लेकिन संकट में हमारे निश्चयात्मक सक्ती बलवान हो जाती है निकट था किसी पाही लोग राजा को पकड़ ले कि सरंधा ने दामनी के भाती लपक कर तलवार राजा के हिर्दे में चुभा दी प्रेम की नाव प्रेम के सागर में ढूप गई राजा के हिर्दे से रुधिर की धारा निकल रही थी चेहरे पर शांती चाई हुई थी कैसा हिर्दे है वह स्टरी जो अपने पती पर प्राण दिती थी आज उसकी प्राण गातिका है जिस हिर्दे से लंगित होकर उसने यवन सुख लूटा जो हिर्दे उसके विलाशाओं क्या केंद्र था जो हिर्दे उसके भीमान का पोशक था उसी हिर्दे को सरंधा की तलवार छेद रही है किसी इस्त्री की तलवार से ऐसा काम हुआ है आत्मा भीमान का कैसा विशाद मैं अंत है उदैपुर और माडवार के तिहास में भी आत्म गौरों की ऐसी घटनाएं नहीं मिलती बाज़शाही सिफाही सरंधा का यह साहास और धैर देख कर दंग रह गये सरदार ने आगे बढ़कर कहा सरंधा ने कहा अगर हमारे पुत्रों में से कोई जिवित हो तो यह दोनों लाशें उसे सौप देना यह करकर उसने वही तलवार अपने हिर्दे में चुभो ली वह चेत होकर धर्ती पर गिरी तो उसका सिर राजा चंपत राय की छाती पर था धन्यवाद